नमस्कार दोस्तों, Technical jugaad Hindi channel की एक नई video में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम है राज और आज की video के अंदर हम बात करने वाले हैं emergency light के अंदर यूज होने वाली battery के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि मार्केट में बहुत सारी चाइनीज emergency light बिक रही हैं और ऐसे में आप देख सकते हो कि मेरे पास ये भी एक emergency light है। अब इनमें क्या होता है, इस टाइप की जो भी emergency light वगैरह मार्केट में आ रही हैं उनके अंदर जो battery लगी होती है हमारी, कुछ इस टाइप की battery लगी होती है। आपने देखा भी होगा, अगर आपने कभी emergency light को खोला होगा तो उसके अंदर आपको इस टाइप की battery दिखाई दी होगी। तो ऐसे में अगर मेरे पास कोई कस्टमर आता है और उसकी emergency light की battery वगैरह ख़राब हो जाती है तो मैं ये वाली battery ना डाल के मैं कस्टमर को ये वाली battery डाल के देता हूँ, इस टाइप की सेल वाली। क्यों देता हूँ? क्योंकि एक तो इसका बैकअप अच्छा है और ये ख़राब बहुत कम होती है और जल्दी चार्ज होती है और बैकअप लंबे टाइम तक चलता है। तो ऐसे में आपने मेरी काफ़ी सारी video के अंदर देखा भी होगा कि जब मैं किसी emergency light की battery वगैरह रिप्लेस करता हूँ तो वहाँ पे इस टाइप की battery ज़्यादा यूज करता हूँ। तो मेरी उसी video के नीचे ना काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट करके मुझे बोला हुआ था कि सर आपने ये जो battery यूज करी है इसके साथ में आपने कोई बीएमएस सर्किट वगैरह यूज नहीं किया, जिसकी वजह से आपकी ये battery चार्ज नहीं होगी या फिर जल्दी ख़राब हो जाएगी। तो आज की video के अंदर ना मैं आपको वही चीज़ दिखाने वाला हूँ कि मार्केट में ना खुद ऐसी ही battery लगी लगाई इमरजेंसी आने लगी है और वो battery ठीक से चार्ज भी हो रही है और उसके अंदर सिंपल वाली चार्जिंग है जैसे कि हमारी इसके अंदर होती है। तो देखिए मेरे पास ये एक emergency light है जो कि मार्केट में अभी नई नई आई है। यहाँ पे तो इस मार्केट में हो सकता है कि आपके मार्केट में बहुत पहले से बिकती हो। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको आपको खोल के दिखाना चाहूँगा कि इसके अंदर कौन सा बीएमएस सर्किट वगैरह यूज कर रखा है कि नहीं कर रखा। तो ये देखिए इसको मैं रख देता हूँ डिब्बे को बाहर और ये बिल्कुल नई emergency light है। कहीं आपको ऐसा ना लगे कि हाँ यार इसके अंदर पहले से लगा के दिखा रहे हो है, तो मैं इसके अंदर लगा के नहीं दिखा रहा, ये बिल्कुल नई emergency light है। इसको मैं खोल के आपको दिखाऊंगा कि इसके अंदर देखिए कौन सा सर्किट यूज कर रखा है इन्होंने। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, पहले इसके पेज को खोल लेता हूँ। ये देखिए इस तरीके से हमें इसको खोल लेना है। तो मैं चारों पेज को खोल लेता हूँ एक बार, फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने इसके चारों पेज को ढीला कर लिया है। अब हमें क्या करना है, बिल्कुल आराम से इसको खोलना है ताकि कोई वायर वगैरह हमारी ना निकले। तो ये देखिए मैंने इस emergency light को खोल दिया है और आप देख सकते हो कि इसके अंदर हमारी सेल वाली दो battery लगी हुई है। और यहाँ पे आप इसका चार्जिंग सिस्टम भी देख लो कि कौन सा इसके अंदर बीएमएस सर्किट लगा हुआ है, आप खुद देख लो। ये देख लो इसके अंदर कुछ भी नहीं है, सिंपल ये हमारा चार्जिंग पिन लगा हुआ है और यहाँ पे ये एक हमारा डायोड लगा हुआ है और ये हमारा एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है एलईडी के लिए और ये हमारी बटन लगी हुई है। इसके अलावा इसके अंदर कोई भी सर्किट वगैरह यूज नहीं कर रखा। और उसके बावजूद भी ये जो emergency light है ना मेरे पास बहुत बिक रही है। लोगों का खुद इतना अच्छा रिस्पॉन्स है, उनका बोलना है कि भैया ये इसका battery बैकअप भी बहुत अच्छा है और ये बहुत अच्छे से काम भी कर रही है। तो इसलिए मैंने ना इसके काफ़ी सारे पीस सेल करे हैं और कस्टमर खुद आके बोल रहे हैं कि भाई इसका जो बैकअप है बहुत बढ़िया है और ये देख सकते हो कितने बढ़िया तरीके से ये लाइट हमारी काम करती है। तो ऐसे में आपको ये नहीं सोचना कि यार हमारे पास बीएमएस सर्किट नहीं है तो हम इस battery को यूज नहीं कर सकते। आप बिल्कुल यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको ध्यान क्या रखना है कि जब आप इस टाइप की battery यूज करो तो आपको अच्छी क्वालिटी की battery यूज करनी है, क्योंकि मार्केट में ना काफ़ी लोकल क्वालिटी की भी battery आ रही है। देखने में उसमें लिख देंगे बारह सौ एम एच लिख देंगे, किसी में तीन हज़ार एम एच लिख दिया, किसी में छब्बीस सौ एम एच लिख दिया, लेकिन उनका बैकअप इतना अच्छा नहीं होता। वो आपके ऊपर है कि आप किस क्वालिटी की battery मार्केट से लेके आते हो। अगर आप अच्छी battery लेके आओगे तो आपको अच्छा बैकअप मिलेगा, आप वैसे नॉर्मल क्वालिटी लेके आओगे तो आपको नॉर्मल बैकअप मिलेगा। तो इस तरीके से ये आपको कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए कि हम इस वाली battery को निकाल के सेल वाली battery को लगाएंगे तो हमें कोई बीएमएस सर्किट की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप नॉर्मल इसी तरीके से जो आपकी चार्जिंग बनी हुई वहीं से आप प्लस माइनस इसका कनेक्शन कर दो और ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से चार्ज होती है, कोई दिक्कत नहीं है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी ये जो video है पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी ये video पसंद आई हो तो video को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में कुछ नए topic साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।